Hello friends, welcome to Educational Hix. Today we are going to start chapter 16, Water a Precious Resource. अगर आप लोगों ने फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट इसका नहीं देखा है तो पहले आप लोग फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट को देखिए और आज इसमें हम Question Answer सीरीज़, अ, शुरू करने जा रहे हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग को अपने फाइनल एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट Question Answers चाहिए फॉर क्लास सेवन्थ का, तो आप लोग मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करिए। उसको हम जल्दी से क्विक रिवीजन कर लेते हैं what you have learned in this chapter, then हम आगे स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, water is essential for all living beings. जैसा कि आप लोग को पता है, water सारे लिविंग बीइंग के लिए ज़रूरी है और यहाँ पे अर्थ पे there can be no life without it. और बिना water के, बिना पानी के अर्थ पे कोई भी जीव नहीं बचेंगे। ये तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने डिस्कस ही कर डाला है इस चैप्टर में, बस हम जल्दी से क्विक रिवीजन कर रहे हैं। और water तीनों फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ये भी आपको पता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस में ये water जो है एग्जिस्ट करता है। और नेक्स्ट पॉइंट हमने क्या डिस्कस किया इस चैप्टर में, दो water is maintained by the water cycle. हमने ये भी देखा कि water साइकिल जो है, water साइकिल के थ्रू water के जो साइकिल चलता है उसी से मेंटेन होता है, लेकिन फिर भी हमारे अर्थ पे बहुत जगह पे water की बहुत ज़्यादा कमी है, ये भी हमने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट पॉइंट हमने क्या डिस्कस किया है इस चैप्टर में, there is an uneven distribution of water. Water का डिस्ट्रीब्यूशन वो इक्वली नहीं है, कहीं पे ज़्यादा बारिश होता है, कहीं पे कम बारिश होता है, तो कहीं पे बाढ़ आ जाता है, तो कहीं पे सूखा आ जाता है। इस वजह से डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल ना होने की वजह से कहीं कहीं पे पानी की कमी हो जाती है और कहीं पे ज़्यादा पानी हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोगों ने इसमें डिस्कस किया है, rapid growth of industries, increasing population, growing irrigation requirements and mismanagement are some of the causes of water shortage. और हमने ये भी देखा है कि water शॉर्टेज किस वजह से होता है, जो पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा बढ़ी है और इरिगेशन के रिक्वायरमेंट्स जो धीरे धीरे बढ़ जा रहे हैं और भी बहुत सारे मिसमैनेजमेंट की वजह से हमने देखा कि water के कैसे शॉर्टेज हो जाते हैं। एंड नेक्स्ट पॉइंट हमने क्या डिस्कस किया, we need to be worried about the wastage during the supply of water through pipes. ऐसे देखा ना हम लोगों ने भी ये भी डिस्कस किया था कि कैसे पाइप लीकेज करता है और उसे सिविक बॉडीज़ ध्यान नहीं देती है, ये सारी चीज़ें हमने देखा। और टैप कहीं पे लीक कर रहा है तो उसे भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसे हम बंद करें। और कहीं पे भी unnecessary use of water and over drawing, अगर हम ग्राउंड water से बहुत ज़्यादा पानी ले ले रहे हैं और वो रिचार्ज प्रॉपरली नहीं हो रहा है, यानी कि इन्फिल्ट्रेशन प्रॉपर नहीं हो रहा है, तो भी पानी का कैसे शॉर्टेज हो जाता है। और हमने क्या डिस्कस किया है इस वाले में कि हम हर इंसान को इंडिविजुअली बहुत ही ज़्यादा ध्यान से पानी को खर्च करना चाहिए। नेक्स्ट हमने क्या देखा, plants wilt and ultimately dry up if there are no water.
ठीक है, अरे प्लांट को अगर हम कुछ दिन पानी नहीं देंगे तो वो क्या होंगे, सूख जाएंगे। ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी है। अब हम जल्दी से ट्रू एंड फॉल्स देख लें। ट्रू एंड फॉल्स में हमारा पहला क्या है, the fresh water stored in the ground. ध्यान से सुनना आप, ये लोग बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन आप लोग। क्या है कि the fresh water stored in the ground is much more than that of present in the rivers and lakes of the world. ये ट्रू है कि फॉल्स है? ये बिल्कुल भी ट्रू है। जो हमारा फ्रेश water है वो ज़्यादा है compare to rivers and lake जो भी है हमारे इस अर्थ पे। एंड नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, तो फर्स्ट हमारा ट्रू है। नेक्स्ट हमारा क्या है, water shortage is a problem faced only by people living in rural areas. तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, सिर्फ क्या जो रूरल एरियाज में रहते हैं उन्हीं को पानी की शॉर्टेज होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि शहरों में कहीं कहीं वो डिपेंड करता है कि किस जगह पे आप रहते हो। कहीं शहरों में ज़्यादा पानी की प्रॉब्लम होती है, कहीं गाँव गाँव में ज़्यादा पानी की प्रॉब्लम होती है, तो ये फॉल्स है हमारा। नेक्स्ट सी हमारा क्या है, water from rivers is the only source of irrigation in the field. नहीं, ये बिल्कुल नहीं है, ये भी फॉल्स है। ओनली अगर नहीं लगा होता तो सही हो जाता। ओनली लग गया कि क्या हम सिर्फ फील्ड जो है अपना जो सिंचाई करते हैं फील्ड का, वो क्या सिर्फ रिवर के थ्रू होता है? ऐसा नहीं है, हम अंडरग्राउंड से भी निकालते हैं। हमने देखा था ट्यूबवेल से और कैनाल हो गया, बहुत सारे सोर्सेज हैं, तो ये भी हमारा फॉल्स हो गया। नेक्स्ट हमारा क्या है, rain is ultimate source of water. तो ये बिल्कुल ट्रू है, इस पर हमने डिस्कस भी किया था कि रेन जो है हमारा अल्टीमेट सोर्स ऑफ water है। नेक्स्ट हम अपना Question answer देख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है, explain how ground water is recharged. अब हमने देखा था कि ग्राउंड water हमारा रिचार्ज कैसे होते हैं। The ground water gets recharge through the process of infiltration. हमने इनफिल्ट्रेशन के बारे में बहुत ध्यान से, मतलब बहुत डीप देखा था कि इनफिल्ट्रेशन में क्या होता है, seeping of water from rivers and lakes into the empty spaces and cracks deep below the ground. जो हमारे सॉइल में क्रैकर्स होते हैं, क्रैक्स होते हैं, क्रैकर्स नहीं क्रैक्स होते हैं जो, और उसी के सीपिंग होता है ना, पानी को वो सोख लेते हैं, तो इससे हमारा इस प्रोसेस को हम इन्फिल्ट्रेशन कहते हैं। इसी के थ्रू जो है रिचार्ज होता है हमारा ग्राउंड water. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि there are ten tubewells in a lane of a fifty house, what could be the long term impact on the water table. Water table पे क्या फ़र्क पड़ेगा? अब देखो जो water टेबल पे इफेक्ट पड़ेगा, the effect on the water table, ये डिपेंड करेगा कि रिप्लेनिशमेंट कैसे हो रहा है उस अंडरग्राउंड water का। हमने ये भी देखा था कि अगर हम जितना पानी निकालते हैं अंडरग्राउंड water से, water का हम जितना पानी निकालते हैं अगर उतना वो रिचार्ज हो जाए तो फिर कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा water टेबल पे। लेकिन अगर हम निकाले ही जा रहे हैं तो अगर वो रिचार्ज नहीं हो रहा है तो जाहिर सी बात है water टेबल जो है वो नीचे चला जाएगा। ओनली अगर इस वाले क्वेश्चन की बात करें, only 5 families will share a tubewell, the water अगर डेली यूज किया जाए, उम, उनके डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए will not affect the water table. Domestic purpose के लिए अगर 5 फैमिली यूज़ कर रही है तो water टेबल पे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन but if there is shortage of rains, अगर बारिश ना हो, the water used by family will not replenish, जो भी यूज़ किया जा रहा है वो रिचार्ज हो ही नहीं रहा है, तो जाहिर सी बात है कि water टेबल जो है वो नीचे चला जाएगा। ये हमने डिस्कस कर लिया था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, you have been asked to maintain a garden, how will you minimize to use the water. अगर आपको एक गार्डन आपको बनाना है तो वहाँ पे आप पानी को किस तरह से यूज़ करोगे कि सबसे कम पानी को आप कैसे वहाँ पे यूज़ करोगे। तो उसके लिए आप क्या करोगे, आपने ड्रिप इरिगेशन के बारे में पढ़ा ही था कि उसके जड़ के पास कैसे वो पाइप को लाके लगा दिया जाता है, तो आप ड्रिप इरिगेशन यूज़ करना। और उसके अलावा आप क्या कर सकते हो, और we will check the leakage of the water pipes and arrange small pits of rain water harvesting. ये भी आप देखोगे कि कहीं पे लीकेज तो नहीं हो रहा है, और आप पानी को सेव भी कर सकते हो जब बारिश होगी। तो इससे आप क्या कर सकते हो, मिनिमाइज़ कर सकते हो अपने water के यूजेस को, आप कम से कम कर सकते हो। एक तो आप ड्रिप इरिगेशन कर लोगे, एक रेन water हार्वेस्टिंग कर लोगे, और आप लीकेज चेक करते रहोगे, तो इससे कम वो हमारा पानी यूज़ होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, explain the factors responsible for the depletion of water table. इस, इस क्वेश्चन को हम लोगों ने बहुत डिटेल से देखा था चैप्टर में कि वेरियस फैक्टर रिस्पॉन्सिबल हैं जो कि डिप्लीशन ऑफ water टेबल, मतलब जो हमारा water टेबल है वो जो नीचे चला जा रहा है, इसमें बहुत सारे फैक्टर हैं। एक तो इंक्रीज, जो पॉपुलेशन इतना ज़्यादा बढ़ रहा है, increase population, increasing industries, lack of water conservation techniques, agricultural activities. तो ये सारी चीज़ें हमने अच्छे से डिस्कस करा था। थोड़ा सा और देख लेते हैं कि पॉपुलेशन जो है जब बढ़ेगी तो डिमांड भी बढ़ेगा। Demand of water has been increased by the increased population, तो इस वजह से हमारा कंजम्पशन ऑफ water जो होगा ये भी बढ़ेगा, तो इससे हमारा water टेबल पे फ़र्क पड़ेगा। और इंडस्ट्रीज़ पे कैसे होगा कि ऑल इंडस्ट्रीज़ नीड water, तो जितनी भी इंडस्ट्रीज़ होती हैं हमारी उनको water की ज़रूरत पड़ती है। As a number of human population increase, the number of industries are also increase. यहाँ पे भी अल्टीमेटली मतलब देखो कहीं ना कहीं फैक्टर हो जा रहा है कि पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है तो इंडस्ट्री भी इंक्रीज हो रही है, तो डिमांड भी इंक्रीज हो रहा है, water का कंजम्पशन भी ज़्यादा, मतलब यूज़ भी ज़्यादा हो रहा है पानी, और lack of water conservation technique भी है। और एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ भी हमने देखा था कि India is a country which depend on agriculture, ये हमने अच्छे से डिस्कस किया था।
The land used for cultivation has increased, so the consumption of water also increased. ये हमने देख लिया था। अब हम नेक्स्ट देखेंगे, हमें क्या देखना है, फिल इन द ब्लैंक्स हमें करना है। तो ए में हमारा क्या है, people obtain ground water through dash and dash. तो इसमें क्या होगा, वेल्स एंड हैंड पंप्स, ठीक है। फॉर्म्स ऑफ water आर, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, सॉलिड लिक्विड गैस। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि देयर, मतलब the water, the water bearing layer of the earth is, ये इसका क्या हो जाएगा आंसर, हमने पढ़ा था ना इन्फिल्ट्रेशन एंड एक्वाफायर, तो इसका आंसर एक्वाफायर हो जाएगा। The process of water seeping into the ground is called, हमने ये देखा था कि जो इन्फिल्ट्रेशन होता है, इन्फिल्ट्रेशन में हमारा मिट्टी जो होता है वो पानी को सीप करता है, सीपेज ऑफ water. अब नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन हमारा क्या है कि which one of the following is not responsible for the water shortage. तो इसमें रैपिड ग्रोथ ऑफ इंडस्ट्रीज ये तो है ही, इंक्रीजिंग पॉपुलेशन है ही, मिसमैनेजमेंट ऑफ water रिसोर्सेज ये भी है। तो इसमें हमारा हैवी रेनफॉल बच रहा है, ये हो जाएगा ऑप्शन। नेक्स्ट हमारा क्या है कि choose the correct option, the total water, अब डैश है द टोटल water, इसमें क्या हो जाएगा हमारा total water of the world remains constant, ठीक है, ये हमारा, अ, फोर हो जाएगा। Choose the correct option, the total water of the world remains constant. Next question में आपको क्या करना है, make a sketch showing ground water and water table, आपको इसमें स्केच करना है। तो हमने देख लिया जल्दी से, हमने देख लिया, अ, Question Answers देख लिया, हमने जल्दी से क्विकली रिवीजन कर लिया कि क्या-क्या पढ़ा है हमने इस चैप्टर में, और हमने जल्दी से डिस्कस भी कर लिया। और so thank you for watching guys. अगर आप लोग ये पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करो और शेयर।